प्रदेश में लॉकडाउन के दौरान गहलोत सरकार ने पेंशनधारियों का विशेष ख्याल रखा। लॉकडाउन पीरियड में समय से पहले पेंशनधारियों के खाते में पेंशन की राशि पहुंचाई जा रही है। इसी के साथ अनलॉक के बाद इस महीने से पहले सप्ताह में ही पेंशनधारियों के खाते में पेंशन की राशि पहुंच गई। दरअसल 78 लाख पेंशनधारियों के खाते में सरकार ने 700 करोड़ रुपए जमा करा दिए हैं। सामाजिक न्याय तथा अधिकारिता विभाग ने मुख्यमंत्री के निर्देश पर समय रहते तीनों वर्गों को राहत दी, जिससे कि बुजुर्गों, दिव्यांगजनों और विधवा महिलाओं को लॉकडाउन में आर्थिक तंगी से ना जूझना पड़े। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने निर्देश दिए थे कि पेंशनधारियों को समय से पहले ही पेंशन दी जाए।